नमस्कार दोस्तों, मैं नीति अंकुर चौधरी एक बार फिर अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ RudraknowledgeHub. दोस्तों आपको पता है रोज़ नए नए राज्यों से नई नई वैकेंसी निकल के आती है भाई, ठीक है। और जो भी वैकेंसी निकल के आती है मैं आपके सामने लेके आ जाती हूँ भाई, ठीक है। और आज फिर ये रिसेंट में ही एक नई वैकेंसी निकल के आई है भाई, आरएमएल हॉस्पिटल से। सभी जानते हैं दिल्ली का जाना माना पॉपुलर हॉस्पिटल है, ठीक है। यहाँ से वैकेंसी निकल के आई है भाई आपकी आरएमएल, आरएमएल यानी कि राम डॉक्टर राम मनोहर लोहिया इंस्टीट्यूट है भाई, ठीक है। और इसके अंदर से सारी चीज़ों पर डिस्कशन करेंगे। और गवर्नमेंट वैकेंसी है भाई आपकी, गवर्नमेंट सरकारी भर्ती है आपकी, सीधे पदों पर होंगी, ठीक है। क्या एज लिमिट है, क्या क्वालिफिकेशन है, क्या, ठीक है, सारी चीज़ों पर डिस्कशन करूंगी। कहीं भी आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करती हूँ भाई। नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए आपकी वैकेंसी निकल के आ गई है नर्सिंग ऑफिसर के लिए, ग्रुप बी की ग्रुप बी की वैकेंसी है, ठीक है। और आपकी सीधी भर्ती है, ये देखो इन्होंने दे रखा है, ये इन्होंने नोटिफिकेशन डाला है भाई। ऑनलाइन माध्यम द्वारा computer based common recruitment test यानी कि सीआरटी आपका टेस्ट होगा के अंदर सीधी भर्ती आपकी निकल के आ रही है भाई आरएमएल के लिए, ठीक है। और भाई जल्द से जल्द अप्लाई कर लेना। ऑनलाइन आवेदन पत्र को लिंक को विंडो मार्च 2024 के तीसरे और चौथे सप्ताह में खुलना संभावित है, ठीक है। ये आपकी खुल चुकी है, ठीक है। और एक महीने के अंदर आपको इस फॉर्म को भरना है, ठीक है। मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगी कैसे आप फॉर्म फिल करोगे, ठीक है। सारी चीज़ों पर डिस्कशन करूंगी, कब आपके एडमिट कार्ड आएंगे, कब आपका एग्जाम होगा, क्या कैसे आपको एग्जाम देना है, ठीक है। अब मैं नीचे स्क्रॉल बार कर लेती हूँ, नीचे मैंने स्क्रॉल बार कर लिया, ठीक है भाई। ये दे रखा है आपका, आपका जो विंडो है वो ओपन हो चुकी है, ठीक है। और एक महीने तक आप अपने फॉर्म निकाल सकते हो, ठीक है। थोड़ा मैं नीचे स्क्रॉल बार करती हूँ और हाँ, एक बार अगर आपने अपना फॉर्म फिल कर दिया तो भाई इसमें कोई करेक्शन नहीं होगा, ठीक है। आपका कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन और फॉर्म भरने की प्रक्रिया इन्होंने दे दी। Candidate registration, filling remaining part of the time form, ठीक है। आप अपने फोटो, हस्ताक्षर, ये सारी चीज़ सिग्नेचर अपलोड करोगे उस पर, ठीक है। और आप इसके बाद अपने फॉर्म का प्रिंट आउट लोगे। अब अगर मैं नीचे चल दूँ भाई आपकी, और नर्सिंग ऑफिसर की भाई आपकी पोस्ट निकली है, ठीक है। यूआर की है भाई दो सौ बावन, एससी की है एक सौ तैंतालीस, एसटी की बारह, ओबीसी की एक सौ सतहत्तर, ईडब्ल्यूएस की इक्यासी और टोटल पोस्ट होगी भाई आपकी छः सौ पैंसठ, ठीक है। लेवल सेवन है, ठीक है। और आपकी सेवन्थ पे कमीशन हो, सेवन्थ पे कमीशन होगा आपका। और नीचे अगर मैं बात कर लूँ भाई नर्सिंग ऑफिशियल के ऑफिसर के लिए जो दिव्यांग व्यक्ति हैं, ठीक है, उनके लिए भाई वैकेंसी है चौदह और तेरह, ठीक है। और अगर मैं थोड़ा नीचे चल दूँ भाई, आ, अगर मैं सैलरी की बात कर लूँ भाई आपकी ले, पे लेवल लेवल सेवन है और ग्रेड पे और पीबी, ठीक है, पे बैंड भाई इसका चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक का है आपका, ठीक है। और बेसिक पे बेसिक पे यानी कि आपकी चवालीस हज़ार नौ सौ plus other allowance allowances are admissible, ठीक है। आपके जो अदर अलाउंसेस है वो भी आपको मिलेंगे, ठीक है। और अगर क्वालिफिकेशन की मैं इसमें बात कर लूँ, नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट है भाई, आपने बीएससी ऑनर्स कर रखा हो या बीएससी नर्सिंग से कर रखा हो, ठीक है, आ, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। या फिर आपने बीएससी पोस्ट सर्टिफिकेट है आपके पास, या फिर basic BSc nursing Indian nursing counselling, ठीक है, काउंसिल रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी, ठीक है, मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से कर रखा है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आप as a registered as nurse या फिर मिडवाइफ या स्टेट या इंडियन नर्सिंग काउंसिलिंग में कर रखा है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास अगर कोई डिप्लोमा है, ठीक है, तो भी आप इसमें नर्सिंग से रिलेटेड तो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और आपके पास टू ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए in a minimum fifty bedded hospital after acquiring the qualification, ठीक है। और नेक्स्ट चलते हैं भाई नीचे, आपके अगर मैं एज लिमिट की बात कर लूँ, एज लिमिट भैया आपकी मिनिमम अट्ठारह और मैक्सिमम चालीस, ठीक है। आपकी आयु अट्ठारह से नीचे नहीं होनी चाहिए और चालीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, एटीन टू फोर्टी, ओके। अगर मैं छूट की बात कर लूँ भाई, उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और ऐसी अन्य श्रेणियों में अभ्यर्थी की जिसमें उच्चतर आयु सीमा उतने वर्ष अधिक होगी जितनी सरकार द्वारा विनिर्दिष्ट हो, ठीक है। और अगर मैं थोड़ा नीचे चल दूँ भाई, ये तो भाई आप पढ़ लेना, नहीं तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। अब अगर मैं एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लूँ जो कि नॉन रिफंडेबल है, अनारक्षित के लिए भाई आपकी एक हज़ार और अट्ठारह परसेंट उस पर जीएसटी यानी कि ग्यारह सौ अस्सी आपकी फ़ीस हो जाएगी। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए भाई वही है सेम एक हज़ार और अट्ठारह परसेंट जीएसटी एक सौ अस्सी ग्यारह सौ अस्सी फीस होगी। और एससी एसटी के लिए भाई छः सौ और अट्ठारह परसेंट जीएसटी तो यानी कि सात सौ आठ रुपये आपकी फ़ीस होगी। और पीएच वालों के लिए, हैंडीकैप वालों के लिए कोई फ़ीस नहीं है, ठीक है। और फॉर्म भी भाई आप इस वेबसाइट पर जाएंगे, ठीक है, विज्ञप्ति किए गए संख्या बढ़ भी सकती है और विज्ञापित, ठीक है, बढ़ घट भी सकती है, ठीक है। और परीक्षा कार्यक्रम, परीक्षा शहर, परीक्षा के शहर और भर्ती के बारे में अन्य जानकारी वेबसाइट पर दी जाएगी। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, ठीक है। और अगर भाई किसी की कोई क्वेरी हो तो आप इनके हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं, ये इनकी मेल है आरएमएल वालों की यहाँ पर आप कॉल कर सकते हो, मेल मेल कर सकते हो, इस नंबर पर कॉल कर सकते हो और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो, ठीक है। अब अगर मैं थोड़ा नीचे स्क्रॉल बार करूँ भाई, ठीक है, नीचे कर देती हूँ भाई, यही सारी चीज़ें वो पहले हिंदी में था, ये इन्होंने इंग्लिश में दे दिया भाई, ठीक है। और मैं वेबसाइट पर चलती हूँ। अगर भाई किसी की कोई क्वेरी बनती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लेना, ठीक है, और मैं आपकी सॉल्यूशन निकालूंगी, ठीक है। ये इनकी भाई होम पेज है, ठीक है, ये इनका वेबसाइट है भाई आरएमएल वालों की। एक बार फिर मैं बात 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 फुल फॉर्म बता दूं, आरएमएल की है भाई डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान। ये इनके नंबर दे रखे हैं भाई, ठीक है, हेल्पलाइन नंबर, आप किसी भी नंबर पर जाके आप इनको कॉल कर सकते हो, ठीक है। अब थोड़ा नीचे चल लेती हूँ भाई, आ, ये ओपीडी वगैरह के लिए आप अगर जाते हो, ठीक है। और अगर भाई क्वेरी बनती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.